जी, पिछले लेक्चर में आपकी ये असाइनमेंट थी कि आपने रेंज फंक्शन को लिखना है, रेंज किस तरीके से आपके पास प्रिंट होती है और अगर ये कॉलेबल नहीं है you have to resolve this error. तो इसका सोल्यूशन कुछ इस तरीके से है। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके एक नई फाइल बनाता हूँ, इसका नाम ज़ीरो सेवन रेंज लिस्ट के नाम से इसको मैं सेव कर लेता हूँ एंड इस तरीके से ये वाली फाइल जो है मेरे पास बन गई है। अब इस फाइल के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से हम रेंज फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं। सिंपली मैं यहाँ पे लिखता हूँ range function to make list, ठीक है, इसको हम लिखेंगे एंड uh, मैं इसके पीछे हैशटैग लगा देता हूँ, इसको एंटर कंट्रोल एंटर या शिफ्ट एंटर करके मैं स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे वाई लिख के कोड आ जाएगा। यहाँ पे हम कोई भी लिस्ट बना सकते हैं, से फॉर एग्जांपल लिस्ट हमने लिखनी है, इसके अंदर रेंज का फंक्शन लगाना है और रेंज का फंक्शन लगाने के साथ ही we have to put range और उसके अंदर हमने टेन या कोई भी हमने स्टेप इसके अंदर लिख देना है, ठीक है। एंड इट्स दैट ईजी, आपने सिंपली यही काम करना है और आपका जो रेंज का फंक्शन है वो रन कर पड़ेगा। लेट्स सी कि हमारे पास किस तरीके से ये रेंज का फंक्शन जो है ये रन करता है। यहाँ पे मेरे पास आ गया जो लिस्ट और रेंज हमने बतानी है एक से लेके दस तक और इसमें स्टेप जो है मैं टू का रख लेता हूँ, ठीक है। एंड लेट्स सी कि जी हमारे पास ये काम करता है। मैं इसको रन करता हूँ, सो वन थ्री फाइव सेवन नाइन ये रेंज हमारे पास आ गई है दो स्टेप के साथ। अगर मैं कहूँ कि एक से सौ तक मेरी लिस्ट बनाओ और दस के गैप से, बल्कि ज़ीरो से सौ तक बनाओ दस के गैप से, तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगी zero ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety. क्योंकि हमने दस का गैप रखा है इस वजह से ज़ीरो से स्टार्ट किया। अगर मैं यहाँ पे वन से स्टार्ट करता तो ये हमारे पास एक ग्यारह इक्कीस इकतीस इकतालीस इक्यावन इकसठ इकहत्तर इक्यासी इक्यानवे इस तरीके से आता, ठीक है। और अगर मैं दो से स्टार्ट करूँ और यहाँ पे दो का गैप रखूँ एंड ये मेरी दो से लेके पचास तक की लिस्ट यहाँ पे तैयार होगी। And when I run this so you will see दो से पचास तक है, क्योंकि हमारे पास वैल्यू ज़्यादा है तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो कॉलम की फॉर्म में हमारे पास इसका आंसर जो है वो आ रहा है, ठीक है। अगर यही मैं दो से लेके दस तक रखूं और इसको रन करूं then you will see two four six eight हमारे पास आंसर आ रहा है, ठीक है। This is how your range function will work. ये थी आपकी असाइनमेंट, होपफुली आपको इसका सोल्यूशन जो है वो मिल गया होगा। See you in the next one.